बापा से मेरा संबन्द तीस साल पहले बना जब मैंने अपनी सामाजी का और राजनीतिक जीवन के शुरुआत की और जिस रोज पहली मरतबा मैं बापा से मिला बापा ने मुझसे कहा कि कुरान का एक स्लोक पढ़के सुनाओ मैंने एक छोटा सा स्लोक जो मुझे आता था वो पढ़के सुनाया बापा की जो शैली ती सर पे हाथ फिराना पीट पे हाथ फिराना और थपता पाना उस तरह से उन्होंने थपताया और कहा कि आप मुसल्मान हो अपनी कुरान को मुकमल अच्छी तरह से पढ़िए आपका जीवन सुकी और सुन्दर रहेगा समाज को दुनिया को इखटा और सुन्दर रखने के लिए अपने धर्म को अपने मजब को समझना पढ़ना जानना और अपने जीवन में उसको अमल में लाना बहुत ज़रूरी है ये सीख आज की दुनिया में किसी संत और महत्वा ने किसी एक हिंदूस संत और महत्मा ने सबी धर्मों के लिए कहना मैं समझता दुनिया में एक में वाउदारण पिछले सव साल में अगर कोई होगा तो बगवान स्वामे नारण के बाद प्रमुख स्वामे महाराज